Audio Jungle.
नमस्कार। BIHAR KI AWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। बड़ी खबर Bihar के Samastipur से आ रही है, जहां जिला में फर्जी डीएम तथा फर्जी डीजीपी मिलने का मामला अभी समाप्त भी नहीं हुआ था कि एक फर्जी सिपाही के मिलने से प्रशासनिक जगत में खलबली मच गई। ताज़ा मामला Samastipur जिला के पटोरी थाना का है, जहां लॉकडाउन के बाद से फर्जी सिपाही बना युवक पटोरी थाना में काम करता रहा और पटोरी पुलिस को कानों कान खबर तक नहीं हुई। फर्जी सिपाही का भंडाफोड़ तो तब हुआ जब पटोरी थाना के कुछ जवानों को उसकी कार्यशैली पर शक हुआ। फर्जी सिपाही विगत एक माह से पटोरी थाना में कार्यरत था तथा ड्यूटी भी कर रहा था, जिसे पटोरी पुलिस ने खुद जेल भेज दिया। एसडीपीओ पटोरी ने फर्जी सिपाही मामले की पुष्टि करते हुए कहा कि फर्जी सिपाही ने लॉकडाउन में फंसे होने की बात बताकर विभागीय निर्देशानुसार किसी निकटवर्ती थाना में योगदान देने की बातों का फायदा उठाकर पटोरी थाना में योगदान दे दिया तथा ड्यूटी भी करने लगा। लेकिन ड्यूटी करने की आड़ में फर्जी सिपाही बना युवक हमेशा स्थानीय लोगों से अवैध राशि की वसूली किया करता रहता था, जिससे स्थानीय थाना के पदाधिकारियों को उस युवक पर शक होने लगा। जब पटोरी थाना अध्यक्ष ने उससे कड़ाई से पूछताछ किया तो फर्जी सिपाही का भंडाफोड़ हो गया। भंडाफोड़ होते ही तत्काल उस फर्जी सिपाही को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। फर्जी सिपाही बना युवक राहुल कुमार शर्मा Samastipur जिला के जितवारपुर प्रखंड का रहने वाला है। इससे पूर्व भी यह युवक फर्जी सिपाही बनकर पटना में पाँच सालों तक ड्यूटी कर चुका है। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए BIHAR KI AWAZ के साथ। नमस्कार।